मैं गीता रानी आज से स्कूल की नई प्रिंसिपल नौ बची से पहले स्कूल पहुँचना होगा नौ पाच को स्कूल गेट बंद हो जाएगा दिवार भांद कर कोई नहीं आएगा स्कूल में युनिफॉर्म पहना बहुत सरूरी है बेल बजने के बाद अगर कोई भी टीचर क्लास में नहीं पहुचा तो उसे मेरी तरफ से नोटिस मिल जाएगा ममता तीन नोटिस मिलने के बाद उसे सस्पेंट किया जाएगा जो टीचर रजिस्टर में साइन करने के बाद क्लास में नहीं चाहेंगे उनके खिलाफ पुलिस कम्प्लीन होगी सस्पेंशन में रेकमेंट करोगी लगता है आप तो काम करना पड़ेगा ए पीटी स्कूल स्कूल जैसा होना चाहिए टीचर्स टूड़न्स के लिए है अपनी क्लास में जाओ मैडम सभी टीचर्स को इंट्रोड़क्शन के लिए यहां बुलाओं क्या कितना ट्राइम जाएगा एक घंटा लगेगा मैडम तो फिर उस दौरान क्लास में कौन रहेगा जरूरत पढ़ने पर मैं डीटेल्स मंगवा लोगी सबसे कहो अपनी क्लास में जाए हां, ओके मैडम ममता जी मैडम यह क्लास में क्यू नहीं गए मैडम अभी तक इनका शेडियूल नहीं बनाए इनका शेडियूल बनाकर इनके हाथ में थमा दो और इनसे कहो कि टाइम पर क्लास चुरू करें ओफिस में इस तरह बैठने की कोई सरूरत नहीं है ओके मैडम यह किसलिए है आपकी पर्मीशन के बिना कोई अंदर ना आ सके इसलिए मंदिर के अंदर जाने के लिए किसी की पर्मीशन की जरूरत नहीं पड़ती वहाँ कोई भी आ जा सकता है हटा दो उसे ओके मेडम अरे बापरे यहां के हालत बहुत बुरी है यह यहां कैसे बैठेगी साप करवा देता हूँ मेडम अभी सफाईवाले को बुलाता हूँ इनका एडमिशन कर दिया मेडम प्लीज टैन कर दीजे इसे रोज स्कूल भीज़ना ओके मेडम चाओ बिटा चल क्या बात है सौरी मेडम पता नहीं था आप प्रिंसिपल है यह सब तो पढ़ने में बिजी है वाइस प्रिंस्पल सरा के एड़ा आईने सर अंधर आईए सर शे महिने में पहली बार स्टाफ रूम में दर्शन देने आए हैं अरे हटो ना तुमको कहना पड़ेगा क्या सर हमने बेंच की मरमत करवा दिया है पहले बहुत सारे केले थी अब आपको चुबे की नहीं सर किसी की आह में रिख ली ये अपने आपको महरानी समझती है क्या और हम सबको उसके खरीते हुए गुलाम पकड़ा गया अख्रोट खा रहा हूं सर मुझे डूठ हो रीशिए मंता को देखो उसके हां में हां मिलाने लग गए क्लास में जाओ अंदर जाओ ये प्रिंस्पल है क्लास रूम में जाओ सरकार इसकूल में पढ़ रहा हूं क्योंकि टेंशन नहीं चाहिए मेरे बाप को जानती है ना इसे कहो कि कल अपने बाप को लेकर स्कूल आए ठीक है मेडम ए सिग्रेट ले और यहां से निकल आईए मेडम आप यहां की ने प्रिंसिपल हैं क्या तुम स्कूल के पांसो मिटर की दूरी के आसपा सिग्रेट और गुटका नहीं बेच सकते जल्दी से इस दुकान को हटा जल्याए मेडम सिग्रेट पेड़ी नहीं पेच जुमगा गौँ चला जाओंगा अअ है ए ए सुना क्या बाटे नहीं टीचे ने दुकान माले का हाथ मोड़ दिया और दूसरे हाद से घुमा के घुशा दिया फिर उसके बाद पैर से किक मारा तो दुकान माला उड़के दूर जाके गिरा तुने देखा क्या हाँ मैंने देखा अपनी आँखों से बापरी अब तुम्झे लड़कियों से बात करना बंद करना पड़ेगा अच्छा किया इसने मुझे बता के तो यह बहुत चलाख है ना मिलकल सही मैं भी आजाओ अगा बैठो ना अग शेर करो नहीं दोगे आप अबारे को आप तोड़ा मेरा भी थोड़ा मेरा भी यह फिश्करी अच्छी है कौन लाया? मेरी टिफिंस है टीचर अपनी मा से कहना कि बहुत अच्छा बनाया है ठीक है टीचर अपना अपना नाम बताओ मैं शीतल हूँ मैं दिपिका हूँ टीचर मैं फराना हूँ मैं मेरा नम आशीका और मैं चित्रा हूँ मैं मैं गीता रानी ठीक है टीचर सिर्फ गीता कहूँ न दोस्तों को नाम से बला सकते हैं न लेकिन ध्यान रहे कि हमारी दोस्ती ज्यादा ना हो खाना खाव अरे टीचर आ गई अरे भाग अरे भाग नहीं तो बहुत मारेगी अरे संबल के अरे ये बुरी नहीं अच्छी है और सुन्दर भी है मुझे देखकर भागी क्यों मैं क्या तुम्हें चुड़ैल जैसे दिखती हूँ अगर कुछ गलत नहीं किया तो कभी भी किसी से मढ़ डरना समझ गए ना हूँ कौन से क्लास में हो सेकंड क्लास नाम क्या है शाम शाम जो किस्तम है मुझे तुम्हारे इस प्यार की ठीकि तुम मेरी रिंदगी की परी हो सिर्फ दिन और तारीख बदलते हैं पेपर की न्यूस देखकर लगता है पिछले दिन की ही जेराक्स कॉपी है कॉफी मांगने के बाद कहां गायब हो गए थे मैं बाहर गया था केबल और न्यूस पेपर वाले का नमबर लेने के लिए तुम बताओ आज स्कूल का सा रहा अच्छा रहा लेकिन मैंने कुछ और ही सुना है लोगों ने बताया कि यहां बहुत क्राइम होता है हर महीने कम से कम एक मंडर तो होता ही है लोग कहते हैं कि पुलिस भी यहां की कुछ कर नहीं पाती अगर टीचे थोड़ी ज्यादा मेहनत करे तो पुलिस की मेहनत कम हो सकती है सही कहा तुमने बात करने में तुम्हें कोई भी अरा नहीं सकता कॉफी टेबल पर है मैं पीलूँगा बिटा बच्ची का अट्मिशन हो गया न तो फिर आपको स्कूल जाने के क्या ज़रूरत है मैंने वहाँ नहीं नौकरी जॉइन किया क्या कहा ऐसे स्कूल में नौकरी क्या सी नौकरी अच्छा आप वहाँ पे क्लर्क हैं क्या चलो तब तो ठीक है मुझे लगा आपने वहाँ पे टीचर की नौकरी तो नहीं जॉइन कर ली एक खास बत बताओ मैडम इस देश के पिछ़़े रहने की सबसे बड़ी वजा है यहां के टीचर वो अपने बच्चों को ये कभी नहीं सिखाते हैं कि घूस लेना एक क्राइम है आपको क्या लगता है मैडम ये स्कूल में बच्चों को पढ़ाने आते हैं ये टीचर खाली स्कूल में अपनी तंखा और भूस लेने के लिए आते हैं मैडम अगर सरकार उनकी सेलरी आधी करते तो बहुत सारे टीचर भाग जाएंगे वैसे ये टीचर लोग कौन सा स्कूल में पढ़ाने के लिए आते हैं क्या सोच रही है मैडम मैडम अगर आप चाहिए तो मैं रोज आपको ड्रॉब और पिक अप कर सकता हूं ये लो अपने पैस जी जी नमस्ता नमस्ते मैडम अब सुशिला टीचर है ना अहां मैडम आप मुझे जानती हैं मैंने आपके बारे में काफी सुना है आपसे कहा गया था कि आपका प्रमोशन तभी होगा जब आप ट्रांस्फर लेंगी लेकिन आपने मना कर दिया तैंतीस सालों से इस स्कूल में पढ़ा रही है आशिरवात दीजी आरे इसकी क्या ज अरतना का नया फॉमिट है जैसे घंटी बजेगी पांच मिनिट के अंदर सभी लोग ग्राउंड में जमा हो जाएंगे एक गाना बचाया जाएगा और उस गाने पर आप सबको डांस करना होगा अगर टीचर्स चाहें तो वो भी डांस कर सकते हैं इसे कहते हैं वामप सॉं प्लेग अपसे संडे को भी स्कूल खुला रहेगा ज़रूरी नहीं कि आप सभी स्कूल आएं लेकिन मैं रोज आउंगी अगर आपने कोई टैलेंट है जैसे सिंगिंग डांसिंग या फिर कुछ और उस बारे में आपको अगर कुछ कहना हो तो लिखकर उस बॉक्स में डाल सकते हैं इसका नाम है संडे बॉक्स हम मिलकर इसे सलिप्रेट करेंगे हर रोज किसी एक टीचर पर स्कूल की जिम्मेदारी होगी किसी एक टीचर को ही सारे इवेंट्स मैनेज करने होगे अगर कुछ घलत हुआ तो सारी जिम्मेदारी उस दुनिया को दिखाएंगे खुशी खुशी हर चीज सीखेंगे साथ में सीखेंगे हिम्मत से सीखेंगे दुनिया को दिखाएंगे गारी जिलाओ गुद्मॉर्म पट्टी में हमने जो नया स्कूल खुला है वहां के गौश्मेंट स्कूल में यह टीचर है इनोंने वहां के बारातेज बच्चों का एडमिशन हमारे स्कूल में करवाया यह उसका कमिशन लेने के लिए आए बहुत अच्छा इनको पंद्रा परसेंट दो छोि ये खुश रहेंगे तो हम भी खुश रहेंगे ठीक है सर आप यहीं निचानी सारрат सर ये खदानों की फाइल है सरकारी स्कूल में आज नहीं आवाज सुनाई दे रही थी जरा पता लगा हो कौन है वो ठीक है सर सुनो किसी और को मत भेजना तुम खुद बहां जाना ठीक है